हाय दोस्तों, मैं Anis Thekedar, आपका स्वागत है Siddi farm में। तो भाइयों, वीडियो को काफ़ी टाइम हो चुका है, आ, थोड़ा बिज़ी था मैं, इसलिए वीडियो नहीं बना पाया। तो आज फार्म पे आया हूँ, तो चलिए आपको दिखाता हूँ फार्म पे क्या चल रहा है और क्या प्रोग्रेस है। तो फ़िज़ा अभी तक इधर नहीं आई। हम थोड़ा धूप के टाइम में उसको उसके <clears throat> जो उधर इस्तबल है उसके अंदर बांध देते हैं, फिर जैसे ही छाँव हो जाती है इधर लेके आ जाते हैं। और ये देखिए, राजू का ध्यान नहीं रहा, इसमें परिंदों ने पूरा दाना फिनिश कर दिया पॉट में का, और मैं दाना भी डलवा दूंगा। और ये पूरा पट्ठों का केज है, जिसमें जो भी पट्ठे निकलते हैं रामपुरी, कलदुमे के और मुखी के, जो दो तीन ब्रीड के ही पट्ठे हम इसके अंदर रखते हैं, और बाकी पट्ठे ये केज में रखते हैं। जो सामने धूप जाल दिख रहा है ना आपको, इसके अंदर पूरे पट्ठे हम जो दूसरी ब्रीड के पट्ठे होते हैं वो सब रखते हैं। बाकी धूप बहुत ज़्यादा है तो हमने अंदर का टेम्परेचर कुछ मेंटेन करने की कोशिश की है। तो काफ़ी फ़र्क पड़ा है इससे, कूलर वगैरह लगा के। तो ये देखिए बच्चे काफ़ी बड़े हो गए, आपने पिछले वीडियो में देखा होगा, एक ब्लैक और एक रेड है। यहाँ पर भी बच्चे हैं। और यहाँ देखिए, यहाँ पर भी एक येलो बच्चा है, एक आलमंड पेयर का बच्चा है, आलमंड और काइट का येलो बच्चा आया है। यहाँ पर भी दो बच्चे हैं और इस पेयर के भी दो बच्चे आए हैं। चलिए आपको दिखाता हूँ। तो ये बच्चे डबल कलर में है दोनों भी। पिछले वीडियो में आपने देखा होगा, तब शायद निकले थे ये बच्चे। और काफ़ी बच्चे हमने जो फोस्टर पेयर को दे रखे हैं, जो यानी लाहौरी के बच्चे, उसके बाद कुछ फेंटल के बच्चे, और ये ब्यूटी होमर के भी बच्चे फोस्टर के पास निकल आए हैं। ये देखिए, एकदम जो डार्क रेड होता है लाहौरी में, ये वो कलर के हैं और इनको फोस्टर पेयर एक पाल रहा है। फोस्टर पेयर बहुत अच्छे से खिलाते हैं। ये एक रेड कलर का पेयर है लाहौरी, और ये बच्चे दोनों खुद ही पाल रहा है। इसके दोनों बच्चे येलो है। और ये राजू एक हंगेरियन के बच्चे को फीडिंग करा रहा है।
दिन भर में हमारा शेड्यूल है कि एक टाइम खुद फीडिंग करवाना और बाकी दिन भर पेरेंट्स करवाए। उसमें क्या होता है कि अगर अपना कोई वीक रहता है बच्चा तो वो कवर हो जाता है। और ये किंग के भी बच्चे निकलते आए हैं दूसरी जगह। और ये हमारी फ़िज़ा। अभी हम आ, मैंने लड़कों को बता रखा है क्या एक दिन के आड़े फ़िज़ा को नहलाते रहे क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा है। और ये काली हमारा सैम। और ये रैबिट भी बिल्कुल धूप से परेशान थे तो नीचे थोड़ा बहुत पानी मार के इनको मिट्टी पे। और ये देखिए एक पतीरा का रिज़ल्ट आया है। बहुत ही प्यारा क्यूट बच्चा लगा मेरे को तो सोचा आपको बता दूँ। मैंने भी फ़र्स्ट टाइम देखा। वाइट आँख का बच्चा था ये पतीरे फीमेल। पूरे पतीरा फीमेलों के और जो भी दूसरी फीमेल है, हमने लगभग इनके बाल निकाल दिए, ट्रिम कर दिए। और हम ये जो कलर वाली बकरियाँ है, इसमें पतीरा मेल चलाते हैं। और ये जो पतीरा फीमेल है, उसके अंदर ये हैदराबादी का मेल चलाते हैं। ये हमारा इसमें रिज़ल्ट बहुत अच्छा हो जाता है। अभी तो हम पतीरे ही बच्चे निकाल रहे हैं, लेकिन पिछले टाइम हमने इसको यूज़ किया तो वाइट आँख हो जाती है और कान लंबे हो जाते हैं। तो ये एक मेल है हमारा और ये हमारी फ़िज़ा। तो फ़िज़ा बिल्कुल नहा धो के रेडी। सोचा आपको भी दिखा दूँ। फ़िज़ा की जो कंफर्मेशन है प्योर मारवाड़ी, उसके कान, गर्दन और फेस बिल्कुल पतला और लेंथ भी अच्छी काफ़ी है और हाइट भी सिक्सटी टू है, यानी बासठ इंच की घोड़ी है और मेरे पास काफ़ी दिनों से है, मैंने बच्ची ही ख़रीदी थी और बहुत ही सुंदर घोड़ी है और हमको भी इससे बहुत ज़्यादा लगाव हो गया है। तो ये है हमारी फ़िज़ा। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू और वीडियो पे बने रहिए भाई और चैनल को सब्सक्राइब करें।